Hello friends, welcome back to another vlog. तो जैसे हमारी Village diaries चल रही है, तो आज है दिन तेरहवा और मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ गांव की मस्ती। तो यहाँ देखिए फुल फैमिली आज खाने पर बैठी है और खाना वगैरह होने के बाद, काम वगैरह होने के बाद अचानक से फिर से फिक्स हुआ, जो मैंने आपको लास्ट टाइम शेयर किया था दो तीन व्लॉग के पहले कि हम लोग डोसा पार्टी करने गए थे बर्थडे बॉय के <laughs> उस पर। तो आज मैं उन्हीं के घर पे आई हूँ। तो देखिए थोड़ा दोपहर में आराम वाराम करने के बाद है ना, हम उनका गोडाउन देख रहे थे। तो यहाँ पर जो है ये आ, वैसे हमारे आ, मतलब मयूर के फ्रेंड फ्रेंड नहीं रिलेटिव ही लगते हैं, मतलब ऐसे कुटुंब में बहुत बड़े में, <laughs> तो हम तो फ्रेंड के तरीके ही रहते हैं। तो उनका है ना सुपारी और टोबैको का बिजनेस है। तो यहाँ पर देखिए सुपारी कटिंग हो रही है जो पान में वगैरह डली जाती है ना, तो ये उनकी मशीनरी है। और इसमें देखिए किस तरह से सुपारी कटिंग होती है। सुपारी को और कुछ नाम हो तो मुझे बताइए, सबके यहाँ अलग-अलग कहा जाता है। तो यहाँ पर देखिए अंकल हमें बता रहे थे कि किस तरह से ये कटिंग की जाती है। इसमें डालना है और उसके बाद ये कुछ हैंडल होता है उसे चलाते हैं तो सारा ही उसका जो पाउडर मतलब कटिंग है ना, छोटी बड़ी साइज़ जैसे चाहिए वैसे वो नीचे साइड से आ जाती है। तो यहाँ देखिए ये ये जहाँ पर ये मशीन वगैरह रखी है, ये इनका पुराना घर है, तो इसको पूरा इन्होंने फैक्ट्री टाइप कर दिया। और ये देखिए कितने प्यारे इसमें से सारे ही सुपारी कटिंग होकर निकल रहे। तो मैंने तो कभी चलाया नहीं है, हाँ देखा काफ़ी बार है, और इस बारी मैंने आप सभी के साथ भी शेयर किया कि किस तरह से सुपारी की कटिंग्स होती है। उसके बाद इनके यहाँ ना बहुत सारे पौधे, पेड़ है, पौधे तो नहीं, तो इसमें है ना आंवले लगे थे छोटे-छोटे, और मुझे ना खट्टा खाने को बहुत ज़्यादा <laughs> मन हो रहा था। और आंवले देखकर तो किसके मुंह में पानी नहीं आए, सभी के मुंह में आता है। तो देखिए यहाँ चीकू के पौधे, पेड़, आंवले के और काफ़ी अलग-अलग है, जो कि मैं आगे आगे आप सभी के साथ शेयर करूँगी। तो मुझे इतना मन हो रहा था ना, नींबू भी इतने छोटे-छोटे और प्यारे प्यारे, ये कच्चे नींबू किस किस ने खाए मुझे बताइएगा ज़रूर। मैंने खाए, छील के इसमें नमक डालना है और खाना, इतने टेस्टी लगते हैं, थोड़े कड़वे पर टेस्टी। तो यहाँ देखिए हमें है ना आ, निकाल कर दे रहे थे आंवले, आ, मुझे मन कर रहा था। तो ये देखिए ये भी हमारी जेठानी ही लगती है, तो वो मुझ मेरे लिए उतार के दे रहे थे ऊपर से। और ऐसा प्यार मिलता है ना तो बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है कि हाँ भाई कितना अच्छा लगता है ना। आप खुद ही सोचिए कि कोई आपके लिए बस आप बोल दे कि हमें ये चाहिए और तुरंत सब काम वाम छोड़ के अपने लिए सब खड़े होते हैं, तो कितना अच्छा लगता है। तो यहाँ देखिए आंवले उतर गए और आप सभी भी आ जाइए, आप सभी के साथ खाली शेयर कर सकती हूँ, खा तो मैं ही सकती हूँ। और ये पीछे साइड जो आप देख रहे हैं ना, ये इन्हीं का घर है जो इन्होंने अभी नया बनाया था, मतलब दो तीन साल हो गए हैं। तो यहाँ पर शिफ्ट हो गए और पुराने घर को पूरा फैक्ट्री बना दिया। तो यहाँ देखिए बैक कार्ड में इन्होंने बहुत सारे हैं ना अलग-अलग पेड़ लगाए हैं। ये दो तीन साल में ही सारे बड़े हुए हैं, जो हमें अभी आंवले गिरा कर दे रही थी किरण भाभी, उन्होंने ये सारे पौधे लगाए। उनको बहुत पेड़ पौधे लगाने का शौक़ है बहुत अच्छे से, और जगह है तो उनको ऐसा लगता है कि अच्छा हरा भरा हो तो बहुत बढ़िया लगता है। तो यहाँ देखिए ये है ना टिंडूरा, टिंडली कहते हैं उसका है, और ये हमारी छोटी जेठानी का बच्चा है, तो वो भी देखिए मुझसे बहुत शर्माता है, पता नहीं फ़ोन में भी बात नहीं करेगा, हाँ बट मुझे छुप छुप के देखता है, उसे वो देखना बहुत पसंद है, बट बात नहीं करता है, शर्माते रहता है। और यहाँ देखिए आज पूरी बच्चा पार्टी है ना खेलने के लिए आ गई है, और जानवी को यहीं पर बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, मतलब उसके एज के है ना सारे बच्चे यहाँ पर आ जाते हैं, और जो बोले ना मन में मतलब कि मुझे ये करना है तो यहाँ पर उसे फुल छूट होती है, मतलब जो मन चाहे वो कर करने को मिलता है ना, इसीलिए बार बार यहाँ पर आती है खेलने के लिए। थोड़ा हमारे घर से दूर है, गाड़ी पर पाँच से सात मिनट लगता है, बट हाँ बच्चे को मिट्टी में खेलने देना चाहिए ताकि वो भी थोड़े स्ट्रांग हो जाए। हम भी मिट्टी में खेल कर ही बड़े हुए हैं, तो बच्चों से बचपन क्यों छीनना। तो यहाँ देखिए उनके बैकयार्ड में मैं आपको बता रही हूँ बैगन के पौधे, उसके बाद है भिंडी के पौधे, काफ़ी अलग-अलग। और अभी है ना सीज़न स्टार्ट होगी सारे पौधे लगाने की, आ, मतलब ठंडी में और बारिश के बाद ये सारे लगाए जाते हैं। तो आराम से जितनी ठंडी का मौसम होता है ना उसमें सब्जियां बाहर से लेनी नहीं पड़ती है, फ्रेश ऑर्गेनिक घर की सब्जियां। और ये जो मैं भिंडी आपको शेयर कर रही हूँ ना, वो भिंडी वाइट कलर की थी, वैसे हरी भिंडी आती है और ये वाइट कलर की भिंडी को देसी भिंडी कहा जाता है, जो कि छाछ में है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। और यहाँ देखिए मैं बच्चों के साथ है ना मस्ती कर रही थी कि यहाँ मैं हूँ, यहाँ बच्चे और यहाँ हमारी, और उतने में मुझे खांसी आ गई। तो यहाँ देखिए उन्होंने गेहूँ लगा दिए, मतलब खे, ये खेत में पूरे ही गेहूँ लगे हुए हैं, तो अभी ये बड़े होने बाकी है। और यहाँ देखिए साइड में है ना प्याज भी लगाया हुआ है, सारा ही ऑर्गेनिक टेस्टी घर का, मतलब बात ही कुछ अलग है ये सारी चीज़ों की। तो ये सारी यादें मैं यहाँ से समेट कर लेके जाऊँगी, जब भी देखूँगी तब याद आएगा। और यहाँ देखिए हमारी जो भाभी थी उनकी लड़की ने पिज़्ज़ा बनाया, तो पिज़्ज़ा लेकर है ना वो सारे बच्चों के लिए यहाँ पर लेके आई। तो ये भी हमारी बचपन की यादें हैं कि एक बनाई हुई चीज़ सब शेयर करके खाते हैं और कितना मज़ा आता है। तो देखिए उन्होंने है ना पिज़्ज़ा बनाया था और पिज़्ज़ा सबको यहाँ पर एक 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 दे के कि आप सब टेस्ट करिए और मैं और एक बना के लेके आती हूँ, इस तरह से। तो ये बच्चों की पिज़्ज़ा पार्टी चल रही है। और यहाँ देखिए मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ गलका, जो तुरिया गलका होता है ना वो, तो यहाँ कितना छोटू सा है, अभी तो यह स्टार्ट हुए, फूल आए हैं, तो ये शायद पंद्रह बीस दिन में या महीने दिन में आ जाएंगे बहुत सारे। तो अभी तो यहाँ पर एक ही था, मैंने आपसे शेयर किया। और इस ये जो वीडियो है ना इसके दो पार्ट्स बनेंगे, क्योंकि एक पार्ट में मैं शेयर नहीं कर पा रही हूँ, बहुत सी चीज़ें हैं, तो अगर मैं कंटिन्यू करती तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती। तो जो आफ्टर इवनिंग के बाद होगा ना वो आप पार्ट टू ज़रूर देखना। तो part 1 में मैं खाली यहाँ के उनके बैकयार्ड में कितने अलग-अलग पौधे और सब्जियाँ वही सब शेयर कर रही हूँ और क्या-क्या उन्होंने गार्डन में लगाया है। तो जैसे मैंने आपको वहाँ हरी भिंड सफ़ेद भिंडी भी बताई थी, यहाँ हरी भिंडी है। और इतनी मजाक मस्ती हो रही थी ना, आप यकीन नहीं मानेंगे। बच्चे लोग को तो इतना अच्छा लग रहा था ना कि आंटी यहाँ पर ये है, आंटी वहाँ पर वो है, दौड़ दौड़ के बच्चे बता रहे थे। और सच्ची बोलूँ मुझे तो इतना डर लगता है ना ऐसे मतलब झाड़ के अंदर जाने के लिए, पौधों के अंदर जाने के लिए कि कुछ हो तो अंदर, बट बच्चे ज़रा भी नहीं डरते हैं। वो बोलते हैं ऐसा कुछ दिखे ना तो उनको हाथ में पकड़ना है, डरना वरना नहीं है। यहाँ देखिए मूली भी उग गई है और हमें झाँक कर देख भी रही है, कितनी प्यारी है ना। तो यहाँ पर देखिए, और इस तरह से फिर हाँ, सारा ही घूम फिरने के बाद है ना हमें उनके दूसरे खेत में वो लेके जा रहे थे। वैसे तो हम अब घर जा रहे थे, बट वहाँ से वापस हम जाएंगे उनके दूसरे खेत में जहाँ पर उन्होंने काफ़ी कुछ चीज़ें लगाई है। यहाँ बच्चा बच्चे लोग मुझे कुछ दिखाने के लिए लेके आए कि आंटी यहाँ पर आओ, यहाँ पर कुछ है, बट क्या था वो मुझे भी नहीं पता। चलो देख लेते हैं क्या है। हाँ तो देखिए यहाँ पर भी एक नया गल का छोटा सा आया है, तो बच्चों ने तो मुझे डरा दिया था कि जल्दी आओ जल्दी आओ, मुझे तो लगा क्या होगा, बट यहाँ मेरा पोपट हो गया। <laughs> तो ये होने के बाद देखिए ये बहुत सी अलग-अलग चीज़ें लगाई है और यहाँ पर उनका गेट वगैरह है। तो चलते हैं अभी राउंड मार के दूसरे उनके खेत में। ये मैं आपको अंदर की साइड बता रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर है ना उनका गुलाब का जो पौधा है, इसके गुलकंद भी बनाया जाता है और इसकी सुगंध इतनी मीठी होती है ना, बहुत प्यारी देसी गुलाब है। तो इत-, इसका भी इतना बड़ा पेड़ हो गया है। यहाँ च-, चंपा का पेड़ है, बारहमासी का है, अलग-अलग उन्होंने फूलों के भी पौधे अंदर की साइड लगाए हैं। और यहाँ पर है ना मेरा <laughs> थोड़ा सा पोपट हो गया एक्चुअली, ये सारे फूल लगाए और ऊपर है ना आर्टिफिशियल थे और मुझे लगा ओरिजिनल है, तो बाद में उन्होंने आकर बताया कि भाई ये आर्टिफिशियल है, खाली शो के लिए लगाए, ऊपर की साइड जो लास्ट में थे। तो यहाँ से देखिए मुझे ये लेकर जा रहे हैं इनके दूसरे खेत में, जो कि घर से एक पाँच मिनट की दूरी पर है। मतलब इनका खेत पूरा होने के बाद दूसरा जो इन्होंने नया लिया है वो भी आता है। तो चलिए चलते हैं इनके दूसरे खेत में। वहाँ पर भी I think, अ, गेहूँ या ऐसा कुछ लगा है, मुझे इतनी आइडिया नहीं है, उन्होंने बताया तो था, हाँ शायद गेहूँ है। तो ये भी उनका दूसरा खेत है और खेत से मैं उनको आपको उनका घर दिखा रही थी, जो सामने साइड सफ़ेद दिख रहा था ना वो। और यहाँ पर बच्चों को तो इतना मज़ा आया, यहाँ फ़ोटो शूट करा रहे थे बच्चे मेरे पास कि आंटी हम पोज़ ले रहे हैं, आप फ़ोटो निकालिए। और मस्ती तो मतलब जानवी को यहाँ पर आके है ना सब भूल जाती है, उसको इतना मज़ा आता है ना बच्चों के साथ। मुंबई में तो बच्चे नहीं मिलते, स्कूल से घर, घर से स्कूल और टीवी देखो, होमवर्क करो, इसके अलावा कुछ नहीं। बट यहाँ पर है ना बच्चों के साथ खेल के उसको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। वो सब होने के बाद हम आ गए थे घर पे और यहाँ देखिए गाय का दूध निकाला जा रहा है। तो वैसे तो ये मेरे लिए अब नया नहीं है, बट हाँ मुंबई से जब भी जाती हूँ ना तो ये सब देखना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि मुंबई में ये कुछ भी नहीं देखने मिलता है। और गाय का किस तरह, गाय सबको भी दूध धोने नहीं देती है, जो उनके हमेशा वाले होते हैं उनको ही धोने देती है। तो इस तरह से ये व्लॉग का part 1 मैं करती हूँ पूरा। मिलते हैं विद न्यू इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ। पार्ट 2 ज़रूर से देखिएगा, मैं कल अपलोड कर दूँगी। तो bye bye, take care and thanks for
watching.